पंद्रा जून दो पहर दो बजे गलवान घाटे हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर देखे वहाँ और भी है परवतों पर उस दिन फॉजी कमांडो अकेले नगी थे दुश्मन सैनिकों ने गिर्पे पत्थरों की आज लेकर फॉजी यूनिट पर धवा बोल दिया कबिन बेसकार स्कॉर्ट थ्री का भारतिये श्यात्र गुसपैटियों से सामना हुआ जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे भूस खलन से गिरे पत्थर और चट्टा और अंधेरा अचा गया छे घंटे बाद जब लेटनेंट सिंकी आख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी पिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीद हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे बारतीय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी भाईचारे और भारत के लिए फौजी